व्रत के दौरान खाना पीना है वो सामान्य से अलग होता है, तो मन करता है कि कुछ ऐसा बना लिया जाए जिसे पूरे व्रत के दौरान इजीली खा सकें और जो हेल्दी तथा एनर्जेटिक होने के साथ साथ बनाने में भी आसान हो। हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का HOME MEAL OP पर। और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक ऐसे स्नैक की रेसिपी जो हेल्दी और एनर्जेटिक होने के साथ साथ बनाने में बहुत ही आसान है तथा इसे आप एक बार बनाकर 15 से 20 दिन तक आराम से रखकर यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए आज हम बनाते हैं makhana chiwda. इसका मेन इंग्रेडिएंट है वो makhana है। तो इसके लिए हमने लिए हैं वन बाउल मखाने, थोड़े से मूंगफली के दाने कच्चे ही, यदि आपके पास रोस्टेड हो तो आप उसका यूज़ भी कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ ड्राई फ्रूट्स जो आपको पसंद हो, यहाँ हमने बादाम और काजू लिए हैं जिन्हें वन बाई टू में कट कर लिया है। इसके अलावा सूखे नारियल को बारीक बारीक स्लाइसेस में कट कर लिया है और थोड़े से करी पत्ता लिए हैं। इसे बनाने के लिए एक भारी तली की कढ़ाई या फिर नॉनस्टिक कढ़ाई में मखानों को डालकर बिल्कुल ड्राई रोस्ट कर लेंगे। चार से पाँच मिनट के अंदर मखाने अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। देखिए इस तरह से रोस्टेड मखानों को बाउल में निकाल लिया है। अब कढ़ाई को साफ करके वापस गैस पर रखेंगे। कढ़ाई है वो गर्म हो चुकी है। अब इसके अंदर डालेंगे वन टेबलस्पून वेजिटेबल ऑयल। आप चाहें तो घी का भी यूज़ कर सकते हैं, परंतु ठंडा होने के बाद घी जम जाता है, इसलिए हम वेजिटेबल ऑयल का यूज़ कर रहे हैं। यदि आप व्रत के लिए बना रहे हो इस रेसिपी को तो फिर आप मूंगफली के ऑयल का यानी कि ग्राउंडनट ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। ऑयल को गर्म कर लेंगे। इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून जीरा। जीरे को क्रैकल होने देंगे और इसके साथ ही हम डाल देंगे इसमें कच्ची मूंगफली और इसे मीडियम हीट पर दो मिनट तक रोस्ट कर लेंगे। मूंगफली रोस्ट हो रही है, इसके साथ इसमें डाल देंगे थोड़े से कड़ी पत्ते। कड़ी पत्ते हैं वो भी मूंगफली के साथ क्रिस्प हो जाएंगे। लगभग दो मिनट हो चुके हैं और मूंगफली तथा करी पत्ता अच्छे से भून चुके हैं। इस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे ड्राई फ्रूट्स। हम यहाँ बादाम और काजू डाल रहे हैं, आप अपनी पसंद का कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं और इसे भी एक मिनट तक रोस्ट कर लेंगे। ड्राई फ्रूट भी रोस्ट हो चुका है। अब इसमें डालेंगे कटे हुए नारियल के स्लाइसेस और इसे भी एक मिनट के लिए भून लेंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से भून लेने के बाद इसमें डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा सेंधा नमक और इसके साथ ही थोड़ा सा काली मिर्ची और रोस्टेड मखाने और इन्हें लो हीट पर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे एक प्लेट में निकालकर कम्प्लीटली ठंडा कर लेंगे और फिर इसे एयर टाइट कंटेनर में भरकर रख लेंगे और 15 से 20 तक हम इसे आराम से यूज़ कर सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। तो है ना कितनी आसान सी रेसिपी जो हेल्दी और न्यूट्रिशियस तो है ही, एनर्जेटिक भी है। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी? है ना बहुत इजी। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें और पसंद आए तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कर दें। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you.